Hello friends, welcome back to my channel jobdoor. तो आज मैं बात करने जा रही हूँ Google के बारे में। तो Google एक ऐसा शब्द है जिसे दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग जानते हैं, क्योंकि Google ने हमारी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल कर रख दिया। तो अब मैं बार बार Google की बात कर रही हूँ तो यस, जो हमारे पास आज जिस कंपनी के बारे में मैं बात करने जा रही हूँ, कंपनी का नेम है Google. और Google में मोस्टली सबका एक ड्रीम होता है कि वो Google कंपनी में जॉब करे, क्योंकि इसका जो यूनिक मतलब जो हायरिंग प्रोसेस है बहुत ही यूनिक और बहुत ही डिफरेंट है। बट आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आज Google के बारे में आपको बताऊंगी कि कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस रहने वाला है। बट video को प्रॉपरली वॉच करें, कोई भी पॉइंट मिस ना करें, ताकि आप अच्छे से अप्लाई कर सकें। और बस अप्लाई करते हुए एक ही चीज़ आपको देखनी है, जब आप अप्लाई कर रहे हो तो कंपनी ने क्या डिटेल्स फिल करने की बोला है तो आप उसको केयरफुली फिल करिए, बस और कुछ नहीं करना है। बाकी मेरी स्क्रीन पे आपको सारी डिटेल्स मैं दिखाऊंगी कि कौन से स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्या प्रोसेस रहने वाला है, तो प्लीज़ प्रॉपरली वॉच करें। एंड इसी तरह लेटेस्ट अपडेट के लिए jobdoor को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो कुछ ये डिटेल्स आपके सामने होंगी। आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरी स्क्रीन पे software student training in engineering program the internship 2024। Google यहाँ पे आपको अप्लाई करने का ऑप्शन आ रहा है। मैं आपको यहाँ पे अप्लाई करके भी दिखाऊंगी, बट उससे पहले ये कुछ डिटेल्स हैं जो आप अच्छे से रीड कर लेना, बट जो बेसिक है वो जो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। अब our summer internship will start in May 2024 and will be 10 to 12 week in duration. मतलब ये आपकी मई में स्टार्ट होगी 2024 एंड 10 से 12 हफ्ते की ये आपका टाइमिंग होगा इसके internship का। Please complete your application before Jan 19 2024, means 19 Jan से पहले आपको इसको अप्लाई करना है। तो जैसे मैं आपको video शेयर करी तो प्लीज़ आप सबसे पहले इसको अप्लाई करिए। एंड अब बात करते हैं हम qualification की कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसे अप्लाई कर सकते हैं। Bachelor program and computer science और रिलेटेड technical field, मतलब आपने बैचलर डिग्री किया है, बीएससी किया है मींस Computer Science से, बीटेक किया है सीएससी से, और कोई भी उससे रिलेटेड technical field से अगर आपने किया है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एंड इंग्लिश इसमें गुड कम्युनिकेशन स्किल्स चाहिए, क्योंकि नॉर्मल सी बात है Google कंपनी की हम बात कर रहे हैं। Currently in a full time degree program, मतलब आपने डिस्टेंस एजुकेशन ना हो, फुल टाइम आपने डिग्री किया हो, मीन्स रेगुलर आपने डिग्री किया हो। एंड uh, इसमें जो एक्सलेंट programming skills चाहिए, C plus plus, Java, Python, मतलब ये स्किल्स भी आनी चाहिए आपको। एंड इसमें आपका रहेगा full time 10 to 12 week internship between May and August 2024। अब थोड़ा सा अबाउट the job, अब ये आपको क्लियर हो गया होगा कि आपने फुल टाइम मीन्स रेगुलर आपका कोर्स होना चाहिए। आपने बीटेक किया है सीएससी से, बीएससी किया है Computer Science से, या कोई अदर फील्ड से आपने, मतलब कोई भी आपके पास technical field से रिलेटेड कोई जिसमें आपको C plus plus, Java, Python इन सब की नॉलेज है, उससे रिलेटेड अगर आपके पास है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।
Google is investing increasing future computer scientist and software developers. मतलब Google ये बोल रहे हैं कि Google मतलब इन्वेस्ट करता है फ्यूचर में जो computer scientist है, software developer को इंक्रीज करने में। और इसमें जो बेसिक डिटेल्स है वो मैं आपको बता देती हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी का आप अच्छे से रीड कर लेना। And with this my Google is pre announce 2024 internship India it will be open to underrepresented group who will be in the second year of the university study. इसमें ये चीज़ बता रहा है कि यह उनके लिए भी ओपन है जो अभी सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं। मैंने आपको बताया था क्योंकि ये Summer internship है, तो ये आप अगर सेकंड ईयर के स्टूडेंट, आप बी, बी एस सी कर रहे हैं Computer Science से, बी टेक है आपका सी एस सी से, या कोई टेक्निकल आपके पास नॉलेज है, ठीक है, तो आप भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें, अ, जो थ्री मेन जो, अ, प्रोग्राम इंक्लूड रहेंगे, सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है, स्किल बेस्ड ट्रेनिंग होगा, professional development. This program is open to all qualified university students. And ये जो प्रोग्राम है ये ऐसा नहीं कि, अ, मतलब, अ, कि ये अप्लाई कर सकते हैं, ये सभी क्वालिफाई जो स्टूडेंट्स हैं उन वो सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड, अ, और इसमें कुछ, अ, नॉर्मल ही है, you will enhance, मतलब जब आप इस जो समर जो आपकी ये ट्रेनिंग होगी, जो आप internship करेंगे, इसमें आपकी coding skills and gain expert to on tools and programming language. तो ये इसमें बेसिक चीज़ें बताई गई है जो मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ ये नहीं कि आपका कंप्लीट हो चुका है कोर्स, अगर आप सेकेंड ईयर के भी स्टूडेंट हैं, BSc Computer Science B, sorry, BSc आपने Computer Science से किया है, बीटेक आपका चल रहा है, अभी आपकी डिग्री कंप्लीट नहीं हुई है, बट आपका Computer Science सीएससी से रिलेटेड है या कोई भी टेक्निकल फील्ड से, तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक डिटेल्स आप प्लीज़ इसे एक बार अच्छे से रीड कर लेना, ठीक है। अब हम यहाँ पे अप्लाई करने का प्रोसेस, अप्लाई पे हमने क्लिक किया एंड वेट कर लेते हैं यहाँ पे। तो ये आपका आ रहा है क्रिएट योर प्रोफाइल, यहाँ पे आपको अपनी प्रोफाइल क्रिएट करनी है। फर्स्ट आपका name, first, middle and last. And इसमें जो आ रहा है the legal name what appears on official document such as your driving licence और पासपोर्ट, मतलब इसमें जो आपको अपना नेम मेंशन करना है वो आपके, जैसे आपके पास आपका आधार कार्ड है, मतलब पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, जो पासपोर्ट, जो उस पर आपका नेम है आपको वहीं पे यहाँ पे मेंशन करना है। जैसे my name is Monika Batra, तो my name is Monika, तो यहाँ पे मैं अपना नेम मेंशन करूँगी only Monika as per official documents. यहाँ पे आपका ईमेल आईडी, तो मैं यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर, तो यहाँ पे ये मैंने अपनी क्रिएट, प्रोफाइल क्रिएट की है। यहाँ पे क्रिएट प्रोफाइल पे हम क्लिक करेंगे, ये legal name what appears and official documents.
तो यहाँ पे आ गया welcome Monica software student training in engineering program internship 2024 your career profile. यहाँ पे आ रहा है सबमिट प्रोफाइल एंड कंटिन्यू। यहाँ पे आपको अपना सीवी अपलोड करना है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पे सेम आपको मेंशन करनी है, आपका एड्रेस, India सिटी, आपका स्टेट, आपका पोस्टल कोड, जैसे आपका जो पिन कोड जिसको बोलते हैं, आपका email ID, additional email ID अगर आपके पास इसके अलावा और कोई ईमेल आईडी है तो वो भी आप मेंशन कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर ऑलरेडी मैंने मेंशन किया था। ऐड अनदर फ़ोन नंबर, अगर इस नंबर के अलावा अगर आपके पास कोई भी अदर नंबर है तो वो भी यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। हायर एजुकेशन, आपकी वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास किसी कंपनी का ऑलरेडी वर्क एक्सपीरियंस है, skills, location, which location do you prefer working out of, तो यहाँ पे आप अपनी लोकेशन मेंशन कर देना। कवर लेटर मतलब यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आप यहाँ पे मेंशन करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहो तो आप इसे यहाँ पे ऐसे ही छोड़ सकते हो। बट अगर आप अच्छे से अपने बारे में फोर टू फाइव लाइन अगर यहाँ पे आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, जो अच्छा रहेगा। प्रोफाइल प्रेफरेंस एंड तो यहाँ पे आपको नो करना है, बाकी ये आपको क्लिक करके सबमिट प्रोफाइल एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपका यहाँ से अप्लाई हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आपको नहीं समझ में आया, कोई भी कंसर्न है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कर सकते हैं।
तो इस video में मैंने आपको प्रॉपरली अप्लाई करके दिखाया कैसे आपको अप्लाई करना है। बट इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है, कुछ आपका कंसर्न है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए jobdoor को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।